आज डीडी सी मत्दान का आखरी चरंड चल रहा है इसी बीच हमारे समवारदाता सनी शर्मा ने मैंधर और मनकोट का दौरा कर वहां का हाल जाना और उनका कहना है कि दिन के एक बजे तक कुल मत्दान सत्तर दशमलव एक प्रतिशत रहा उन्होंने वहां के लोगों से बात की और साथ ही तेहसीरदार पुंच हमजद बशीर और स्टीम मैंधर डॉक्टर साहिल जंडियाल से बात की कि दिन के दिन को दोस्ताइब का पार बज़ाएं कि दिन भी अनरण से ना थीज़ाएं लाग्याना कि ऐस अमंडिया जानना यूनस यूनस जरा बोर्ट ने काबोल बन्दा एजरा सिपसंद आशी बाया थेन ना जी शाक शाश कोरा-गूर, भी बांच्छाय, भी शाश है, भी बांच्छाय, उपलमचा कोषू है, भी खसेगि कोषू है। निस काहपा है आ श्विट है कि आजलां जो बाइबzub Эयुर मोत शर्व लोट जाफ बूला विम्षणियों तो फिस्जान से एकогда आजय है कि कि खेड़ ही की श्टनलियर जो भाइब देटेशक सेअधी चीरा मोत भी किर भाने में न सब कि अच्छाद के साथ भूतिंग ठीक हो रही है अच्छी पुलिंग हो रही है अच्छा है श्कूटी अच्छी है जो पड़ी लिखे जो भी जवान हैं जो अभी कंडिडेट हैं उनको मद्दे नजर लखके आम बोट आजाएं तो इसी को बोट देंगे जो अच्छा काम करें और पहले से भी काम अच्छा हो रहा है जिसको कुछ समझ हो इस बारे में देखो कुछ यगा पर ऐसी वोटिंग होती है जिसमें कुछ पता नहीं चलता मालब इलेगल काम होते हैं सब कुछ लेकर मेरे ख्याल से तो वोट उसको देना चाहिए जो हमारे काम है ठीक है जैसे पहली सरकार यह कुछ नहीं किया देखो अ अब अब ऐसा कौम हो तो इसका भी कुछ फाइदा नहीं हो है वोटनूर तो बटस बुट सोचती है बट अब आसता स्टेप गया काम नहीं हो बाते है तो फाइदा होगा वर्ना वोट नहीं को इसमे डालते हैं तो कुछ नहीं दिखा हमेरा तो फर्स टाइम ही वोटिंग अब देखते हैं हमारे सी कैसे चलेगा एक तो बहुत अच्छा बहुत बढ़िया कियो कि इसमें स्टप ऐस्टेप किया क्योंकि बहुत पाठेश्जिन किया पाठेशन में बहुत बहुत इजी हो ताइब आज देखने अब इस प्रोसेस को ये कैसे डील करके चलाने ठीक अब नो भूबुरे सर्थीर, ड्थेरा को पते निए फादेना लेक्ट ही है अपना अपना भीको भागी एच्छामसाद हाहा हाहा नहीं सरो है नलबा भी थाने होना और अद्धा शुटता है है टीजिन कि दिए कि आधि कि शांतिक पूरूप उल्डियु कृषिए को झने नहीं चुनेज नहीं है जरा आए अचुकि और भी करना जोने है कोई तरकी काम नहीं हुआ तो हम चाहते हैं कि अच्छा लोग नमाइदा चुने जिसमें हमारे बलाक का कम अच्छा हैं कि अच्छा लोगो रुमाद लोग तेजस में हमारे बलाक काम है यहीं हुआ गुमादा बलाक काम बलाक कि अच्छा लोगादा ल मस्टी खुने बलाक काम भी काम सार, बात यह है कि यह पहली बार आलेक्शन भीटी के नाए, तो हम इसमें वही बंदा चुनेंगे, जो हमारे इदर डिवैल्प्मिंट करेगा, हमारे नौजवनों के बारे में सोचेगा, तो हमारे इधर रोड़े हैं और खेलने के लिए कुछ नहीं है वसको बाइब हम बо텐ळ बहुत पीछे हैं हमारा इधर इधर बहुत पीछे हैं अम क्या बताएं आपको तो इसलिए हम व मुझें पहुबस मिखिए करेगा तो इसलिए में बस लिए किना चाहिए नाम आमीर एसका है यह जो एलेक्शन है यह जो फर्स्ट बार मारे जम्मु कश्मीर में हो रहे हैं ठीक है हमने मतलब आज से पहले लोग बहुत सारे लोगा है अमेले जैसे की रहे मतलब कोई डेवलप्मेंट ने की इस बार हम यह चाह एसके हुद आगे क्या अगे क्या करना है हम रहे हमें स्टेडियम दे मतलब डेवलफमेंट चाहिए हमें बिलकूर अशी तक सरी तो दरियात हैं, बहुत चांसी जराते हैं उसको बहने के, बिल्कुल कोई भी गुर्मेंट की तरफ से डेवलाप्मेंट नहीं हो रही है, हमारे स्टेडियम की हाले देख लो आप, यह हमारा ग्राउंड है, यह हमारा स्कूल है, बिल्कुल यह मतलब रश हालत में है, बिकार आलत में हैं, यहां के जो बच्चे हैं, वो क्या पढ़ेंगे और क्या हमारी जो यूथ है, क्या सीखेगी उसको देखे, लो मतलब जो हमारे जो यूथ है, वो ही पाढ़के तो आगे जाके इस देश की डेवलाप्मेंट करेगी, मर उसके लिए जो हमारे जो भी यहां के सियास्ती लीडर है, वो यह चीज़ नहीं सोचते हैं, जो इस पर जो डीडी सी एलेक्शन हो रहे हम यह ही चाहते हैं कि यह हमारे यूथ के बारे में सोचें, हम लोग की डेवलाप्मेंट के बारे में सोचें, रोड्स की हाले देख लो आप, तो हम मतलब सरकार का शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारे जमुक शमीर में ने डीडी से एलेक्शन लाए, कि इससे हमें मतलब बहुत ज़्यादा फाइदा होगा, हमें यूथ को फाइदा होगा, डेवल्लमेंट होगी हमारे यहां के, और हमारे यहां पे देखो अब दरिया भी बहुत नजदीक है, यहां पे कोई मतलब सैफटी नहीं है कि जब दरिया आएगा, कहां चला जाएगा, किस-किस को बहा के ले जाएगा, कोई RCC बढ़े नहीं जा रही है, कुछ भी यहां पे काम नहीं हो रहा है, रोड्स क्याले देखो बिलकुल बेकार है, और हम सरकार से यही अपेल करते हैं, जो भी हमारे यहां का कंडिडेट हो, वो यही करें कि यहां की यूद के बारे में सोचें और यहां की डेवलमेंट करें. मेरे अलाके में जहां तक स्वाल आई यहां तक पीसफुल हो रही है, लेकन हम यह चाहते हैं कि कोई भी कंडिडेट यहां है, यहां की डेवलमेंट पो औरनी चाहिए, साफ सुत्री पहले एतनी नहीं थी. तो अब अलहम्दलिल्ला यहां तो ठीक है, लेकन इर्द की उताम सुन रहे हैं कि वहां कैप्चिर हो रही है, जिस तरह खुडबनी के अरिये में या कलाबान सुंगा के अरिये में, वहां गड़ बड़ चल रहा है मसला क्यों के फून पर लोग हमें कह रहे हैं, वहां कैप्चिर किये हुए हैं, कुछ लोग बाहर से, कल भी हमारी डीसी साब से और एस्पी साब से ये, हमने मुलाकात की थी और उनको ये कहा था कि बाहर के लोग यहां आएंगे, और उन्होंने एक दिन पहले ही गरसाई से और इर्द के बंदे लाकर वहां जमा कर दिये, फटनातीर का भी सुनाया, खुड बढ़नी का सुनाया, नाड सल्वा का, वहां बाहर से बंदे आये हुए हैं, हमने पहले कल कम्प्लेंट भी की थी, इससे पहले भी हम कहते रहें, बाहर के आदमी हमारे एरिये में नहीं आने चाहिए, यह हमारा जो बाहर की है, बाहर के एरिया, यहां का कोई बंदा हो तो कोई बात नहीं, लेकर बाहर से आकर यहां जो कैप्टिन कर रहे हैं, यह भी सरसर इकलता है, यहां तक सवाल है मेरे इस सेटेशन का यह अलहम दिल्हा यहां बिल्कुल ठीक चारा है यहां कोई शोर शरापा या कोई गैर करूनी काम नहीं चारा है यहां फस्क्लास आदाए मेरे अंताजे में डाइसो 300 कुरास हो जाइसो से तो कुरास ही होगी इस वकत लोगों को भी शो कर देखे हैं कि यहां लोगों ने बढ़ जरती इस अलिया वोड़ देले के लिए जैसे कि आप ड्वेल्मिंट के लिए और वोड़ जो जो है तो बिल्हार है जैसे कि इस से पहले लोग 20 साल देखे हैं आपने रोड की हालों देखी हो दूद्राद लाक में पानी नहीं है पिज़ी नहीं है इसलिए लोग तब्रीज जा रहे हैं तो ज्यादा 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 जो है अपने केंडियों को बोड़ करने लिया है अब देर से पहुंचे हैं हम तो यहां से सुबा साथ वे से पहुंचे हुए हैं काभी खजूम था लोगों का दो अप्लाग बाद 50% बोलिंग हो चुकिया इससे पहले तो लोग यही जा रहे हैं कि तबदील ही आए अब हर तरह से आप देखें तो अवाज ही आ रहे है कि तबदील होनी चाहिए शबदील होनी चाहिए आप हुआ तुम मझे हो टह जए हुआ है में तो दुमम घट आज प। है झाल चाहिए ऱ्ट सवयूम आब भydd्याआ कर दो कि पे ऊटू से यह कि इना बंसके भी प्लाइब, ज उब मुश्याया यह्ट? कि लो बाव कर दो के है कि दो जाओ वादिए य। बादित के लाद वादित आदिए के बादित अजया रता संग फारुक जी बताएं आज आपके इलाके में DDC एलेक्शन हो रहे हैं तो इस पर क्या कें? खके पूरा पोर्म चाहिं के रहे हैं थो आज उसम क्या है सिफ्र नगीर में वोडैन इसका मी पीजा है रही है तो इसनल भूड काहा है जोने देटी सी एलेक्शन कंडेक्ट करवाए तो हमारे एक अच्छा लीडर जो हमारे यूद का काम कार सके और हमारे डवर्टमेट कार सके अम शुक्रिया करना चाहते हुआ है तो हम इस पार जो है यह जो है यह जो है यह हमारी स्टेट में पहली बार आए उनीस सो पचास के बाद पहली बार आए तो हम यह बॉर्डिस लिए का दिने वाला हूं कर रहे हैं कि है इवर्ण के लिए उस कंडिडेट को दिएक्र जाएगा हो obedience कर रहे हैं इसलिए आपनी बारी की अनतजार कर रहे हैं तो यह जह बठाना तौर आपहँए और अभी तक यहां 78% पॉलिंग हो चुकी है, जबकि अभी भी तक एक गंका है, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जब मैक्सिमुम पॉलिंग हो, और वैसा कोई मेजर कोई वॉयलिंस का इंसिदेंट भी नहीं हुआ है, और सब ठीक जा रहा है अभी तक, तो सर्क पॉलिंग होई ह और हमारी कोशिश है कि मैक्सिमुम पॉलिंग हो और नौन वाइलिंग तरीके से होई है, तेंक यू सर्थ